वेलकम एन एजुकेशन के इंपोटेंस गाईज जो मैं लेकर आगया हूँ आपके लिए यह बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो इस वीडियो में मैं आपको एक से और हंड्रेड तक के स्कॉयर निकालने की ट्रिक बताने वारा हूँ होथ इजीली आप इससे स्कॉयर फाइंड कर सकते हो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लेना तो चलिए सीखते हैं क्या है यह ट्रिक तो जैसे गाई जो हमें कोई नंबर है एवी एवी यह टू डिजिट का नंबर है इसका स्कॉयर फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे इदर बी का स्कॉयर कर देंगे और इदर एका स्कॉयर कर देंगे और इदर क्या करेंगे टू इंटू ए इंटू पी यह हमारा फॉर्मूला है इस फॉर्मूले से हम क्या करेंगे स्कॉयर फाइंड करेंगे तो यह formula याद रखेंगे, ठीक है, चलिए, अब हम कोई भी number लेते हैं, जैसे मैंने एक number लिया, 79, इसका मुझे square find करना है, तो सबसे पहले हमें एक से 10 तक क्या है, square तो पता ही हुथें, तो 9 का square कर देंगे एदर, और एदर कर देंगे 7 का square, एदर बीच में 2, A भी, A कतना है 7, और B कतना है 9, कितना आजाएगा 9 का square आजाएगा, 81, देखो, 7 को 9 से multiply करेंगे तो 63, और 63 को फिर से 2 से multiply करेंगे, तो कितना आजाएगा 126, ओके, इदर, फिर इदर, 7 का square, 49, अब, एड कैसे करेंगे, देखो, 1 का 1, ठीक है, इस 8 को इदर एड करेंगे, तो अब जब 8 को इदर एड करेंगे तो यह कितना हो गया, 134, जब इसको इदर एड किया तो इकतना हो गया, 134, 134 का कितना लिखेंगे, 4, यह बन बन डिजित ही लेना है only, यह unit digit होता है हमारा एकाएं, वह ही हम लिखते है उत्तर, और इस 13 को इदर एड करेंगे, तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 62, तो answer आजाएगा, 6241, है ना trick, बहुत एजी, ठीक है, next देखते हैं, और कोई नम्मर लेते हैं, जैसे कि हमने ले लिए 95, इसका square करना, तो 95 का square करेंगे, सच से पहले 5 का square कर दो, इदर 9 का square कर दो, इदर 2 into 9 into 5, तो कितना आ गया? यह 25 आ गया, एदर कितना आ गया? दो को भी 45 हो जिक हो जाएगे, बहुत चैसे जो यानिकि 90 अबब चीशा और भी इसको लेते हैं जैसे कि और लेलिया मैंने और एक्जाम्पल के लिए मैं लेता हूँ 65 लेलिया मैं इसका स्कॉयर करना है मुझे तो 65 का स्कॉयर तो इधर 5 का स्कॉयर इधर 6 का स्कॉयर इधर 2 into 6 into 5 इधर आगया 25 जो 6 को 5 से मल्टिपलाई करे तो 60 इधर आगया 36 यह 5 आगया इस 2 को इधर add कर दिया तो यह 62 हो गया 2 के 2 आगया और इस 6 को इधर add कर दिया तो 42 आगया तो आंसर आगया 4,2,2,5 ओके नेक्स्ट और भी कोई भी नमबर लेते हैं हम जैसे मैंने एक नमबर लेलिया 42 इसका स्कॉयर करना है मुझे तो 42 का स करेंगे कि सबसे पहले यह हैं कि in और वो का स्कूरर दीप्र और तो यह दोनों का क्यों ऑनकी डी क्युल्त कि टुक्ष लगेा तो इटेन वे एंट भी सिक्स्टीन तो फोर गाँ सिक्स यह दर एंट टेन ले भिट बैंने वसे हैं मेगेडå यह कोई भी और भी नमबर लेते हैं जैसे कि और मैंने नमबर ले लिया 84 इसका स्क्वाइर करना है मुझे तो सबसे पहले 4 का स्क्वाइर 8 का स्क्वाइर और इधर 2 इंटू 8 इंटू 4 ठीक है 4 का स्क्वाइर 16 देखो 8 को 4 से मल्टिकल आए करें तो 32 और 32 को 2 से करें तो 64 और इधर 8 का स्क्वाइर 64 तो दो 6 का 6 हो गया इस 1 को इधर अटर देंगे तो जिए 65 हो गया 5 की 5 आगए और इस 6 को इधर अटर देंगे तो कितना हो गया यह 70 तो आँसर कितना आगया इसका square करते हैं, 99 का square, 99 का square करते हैं, तो 9 का square, इधर भी 9 का square, इधर, 9 into, इधर आ गया, 9, sorry, 2 into, 9 into 9, ओके, तो यह 9 का square, 81, इधर, 9 को 9 से multiply करेंगे तो, 81, 81 to 2 से multiply करेंगे तो, 162, और इधर, 81, add कैसे करेंगे, 1 का 1 आ गया, ठीक है, इस 8 को इधर add कर देंगे, तो यह आ गया, 170, ठीक है, यह 0 का 0 आ गया, इस 70 को इधर add कर देंगे, तो जब 70 को इधर add करेंगे, तो यह कितना ब हो जाएगा 98 तो आंसर कितना होगा आंसर हो गया 9801 बहुत इसी ट्रिक थी आपको यह वीडियो पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करने को